नमस्कार दोस्तों, target with P S Parihar channel में आपका स्वागत है। सुबह के इस वीडियो में ऐसी सूचना होती हैं जो विभिन्न समाचार पत्रों पर छाई हुई होती हैं और विद्यार्थियों के लिए आवश्यक होती हैं। सुबह का एक मॉर्निंग वीडियो मैं बना चुका हूं, लेकिन बहुत सारी सूचनाएं रह गई थी, इसलिए मुझे ये दूसरा वीडियो बनाना पड़ा। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहली सूचना है उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की। लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का परीक्षा कैलेंडर गड़बड़ाया, अब जारी करना होगा दूसरा परीक्षा कैलेंडर। तो UPPSC से जो भी परीक्षाएं होने वाली थी वो सब स्थगित हो गई हैं और आने वाली दो तीन महीनों में जो भी परीक्षाएं होंगी वो भी स्थगित ही होंगी। जैसे computer assistant, PCS mains, APO, PCS pre की जो परीक्षा वो भी स्थगित हो सकती है। खंड शिक्षा अधिकारी की परीक्षा भी पहले स्थगित हो गई। इसलिए उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग जल्द ही एक नया अर्धवार्षिक परीक्षा कैलेंडर जारी कर सकता है। इसके बारे में आज के समाचार पत्रों में भी ये सूचना छपी हुई है। ये देखिए, यहाँ पर लिखा है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग का वार्षिक कैलेंडर गड़बड़ाया। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग वार्षिक व छमाही परीक्षा कैलेंडर जारी करता आ रहा है, लेकिन शायद ही ऐसा कोई परीक्षा कैलेंडर रहा हो जिसके अनुरूप परीक्षाएं करा ली गई हों। कई वर्ष बाद जुलाई 2019 से आयोग में ऐसे हालात बने कि परीक्षाएं तय समय पर ही होना शुरू हुआ और परिणाम भी निरंतर जारी हुए। यह क्रम अब कोविड 19 संकट की वजह से टूट गया है। आयोग ने पहले मार्च में प्रस्तावित साक्षात्कार स्थगित किए और फिर एक एक करके चार लिखित परीक्षाएं भी स्थगित कर दी गईं। इससे पूरा वार्षिक कैलेंडर गड़बड़ा गया है। लॉकडाउन खत्म होने के बाद दूसरे छमाही कैलेंडर में कई बदलाव करने पड़ेंगे। उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग की ओर से आयोजित की जाने वाली भर्ती परीक्षाओं का पूरा कैलेंडर ही पटरी से उतर गया है, चाहे लिखित परीक्षा हो, चाहे साक्षात्कार हो, चाहे प्रमाण पत्रों का सत्यापन इत्यादि। आयोग ने सबसे पहले 22 मार्च को प्रस्तावित खंड शिक्षा अधिकारी और 5 अप्रैल को प्रस्तावित कंप्यूटर सहायक भर्ती परीक्षा को स्थगित किया। इसके बाद पीसीएस मेंस जो 20 अप्रैल से प्रस्तावित थी वो भी स्थगित हो गई और इसी तरीके से आर ओ ए आर ओ दो हज़ार सोलह भी स्थगित कर दी गई। और अब मैं पहले से ही आपको बता दे रहा हूं कि जो पीसीएस प्री की जो परीक्षा है वो भी अब स्थगित हो जाएगी। तो इस तरीके से ये सभी परीक्षाएं स्थगित हो गई हैं और कैलेंडर जो है बहुत जल्द आयोग दूसरा छमाही कैलेंडर जारी कर सकता है। लेकिन ये सब चीज़ें डिपेंड करती हैं कि कोरोना का जो प्रभाव है, कोरोना कोरोना का जो संक्रमण है वो कब तक नियंत्रण में आता है और कब ये समाप्त होता है। इसके बाद में अब बात कर लेते हैं नए शिक्षा सेवा चयन आयोग की। आ, लिखा हुआ है नए आयोग का गठन टलने के आसार। मैंने पहले ही बताया था दो तीन दिन पहले, जब एक ट्विटर अभियान चलाया गया था युवा मंच के द्वारा, और उस अभियान में दो मांगे रखी गई थी। एक तो ये कि जिन सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो रहा है तो उनका कार्यकाल बढ़ा दिया जाए, जिससे टीजीटी पीजीटी 2016 की जो भर्ती है वो जल्दी समाप्त हो जाए, जल्दी पूरी हो जाए। दूसरी मांग ये थी कि नया आयोग का गठन तो अब हो नहीं पाएगा, इसलिए पुराने आयोग से ही चालीस हजार पदों के लिए एक नई भर्ती निकाली जाए। माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड जो टीजीटी पीजीटी की भर्ती जहां से आयोजित होती हैं उसी आयोग के द्वारा नया विज्ञापन जारी किया जाए। तो उसी के बारे में ये सूचना है और लिखा है कि ज़्यादा संभावना है कि अब जो ये आयोग हैं पुराने, इन्हीं आयोगों से अब भर्तियाँ होंगी, चाहे वो प्राथमिक विद्यालयों की भर्तियाँ हों, परिषदीय विद्यालयों की भर्ती हों, या माध्यमिक की भर्तियाँ हों, या उच्चतर की भर्तियाँ हों, या इन विद्यालयों में जो बाबू की भर्ती होनी थी चाहे वो हों। लिखा है प्राथमिक से लेकर डिग्री कॉलेजों तक के लिए शिक्षक शिक्षणेतर कर्मियों के चयन के लिए नया आयोग कागज पर जरूर है, लेकिन धरातल पर इसके जल्द आने के आसार नहीं है। कोरोना संकट के पहले ही यह अटकलें लग रही थीं कि प्रदेश सरकार नए आयोग की जगह शिक्षक चयन की पहले से चल रही प्रक्रिया को यथावत रखा जाएगा। बीते सात अप्रैल को शासन ने इस पर एक तरह से मुहर लगा दी है। अब संकेत हैं कि अन्य आयोग भी लॉकडाउन होने के बाद पहले ही की तरह संचालित होते रहेंगे। प्रदेश सरकार शिक्षण संस्थाओं के लिए शिक्षक व शिक्षणेतर कर्मियों का चयन उत्तर प्रदेश शिक्षा सेवा चयन आयोग से कराना चाहती है। ऐसे में उत्तर प्रदेश उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के साथ ही माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड उत्तर प्रदेश और परीक्षा नियामक प्राधिकारी कार्यालय उत्तर प्रदेश की चयन प्रक्रिया को नए आयोग को आगे बढ़ानी थी। नियमावली भी अंतिम चरण में है। पहले कहा गया था कि नया आयोग मार्च से अमल में आ जाएगा, फिर अप्रैल से प्रभावी करने की तैयारी थी। इस बाबत शासन में होने वाली बैठकें भी टल गईं। तो वो तो मैंने पहले ही बता दिया था कि अगर नया आयोग गठन का गठन होगा तो उसमें अभी समय लगेगा और उसके बाद में फिर कोरोना का प्र, का प्रकोप आ गया और अब तो ये निश्चित हो गया कि इसका जो इस आयोग का जो गठन है वो फिलहाल नहीं होने वाला है। और अब जब कोरोना समाप्त होगा तो जो पुरानी भर्तियां हैं शिक्षकों की वो पुराने आयोगों से ही होंगी। बहुत सारे पदों पर भर्ती होनी है, चाहे वो टीजीटी पीजीटी की भर्ती हो या एडेड विद्यालयों में जो जूनियर की साढ़े चार हज़ार पदों पर भर्ती होनी थी, चाहे वो भर्ती हो या माध्यमिक की एक नई भर्ती जिसके बारे में शिक्षा मंत्री कई बार कह चुके हैं कि हम उनहत्तर हज़ार का वेट नहीं कर रहे हैं, हमने काम करना शुरू कर दिया है और बहुत जल्द प्राथमिक विद्यालयों की भर्ती करेंगे। तो ये तीन चार जो भर्तियां हैं वो अब पुराने आयोग से ही होंगी, यानी कि जो प्राथमिक की भर्ती है वो पीएनपी से होगी और जो टीजीटी पीजीटी की भर्ती है वो माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से होगी, जो उच्चतर की भर्ती है वो उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग से होगी। और यहाँ पर देख सकते हैं कि ये मैंने लगभग छः सात दिन पहले एक वीडियो बनाया था जिसमें आप लोगों से बताया था कि प्रयागराज में विद्यार्थी मांग कर रहे हैं कि चालीस हज़ार पदों की जो भर्ती है वो इसी माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड से हो। इसके लिए एक ट्विटर अभियान भी चलाया जा रहा है और यो ये जो वीडियो है ये लगभग छः तारीख का वीडियो है, छः अप्रैल का। और बहुत सारे विद्यार्थियों ने ये ट्विटर पर एक अभियान छेड़ा था। ये देख सकते हैं, ये अनिल सिंह वही हैं जिनको आप जानते हैं। यहाँ पर लिखा हुआ कि महोदय से आपसे आग्रह है कि माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड के रिटायर हो रहे सदस्यों का कार्यकाल बढ़ाया जाए, तो दो साल का जो कार्यकाल है उनका फिर से बढ़ा दिया गया है। फिर नीचे लिखा कि जो चालीस हज़ार पदों की भर्ती का जो अधियाचन है जो आया था वो भी इसी बोर्ड से हो। और ये नीचे एक है राजेश सचान, और इन्होंने भी इस भर्ती की मांग की थी कि ये जो भर्ती है वो इसी बोर्ड से हो। तो अब संभावना है कि इसी बोर्ड से अब ये भर्ती होगी और इसको आप अभी भी ट्वीट करके या रिट्वीट करके इस अभियान को आगे बढ़ा सकते हैं। इसके बाद में एक और सूचना है जो सुबह रह गई थी, लिखा नौकरी की उम्मीद में बैठे युवाओं की चुनौती बढ़ी। आईआईएम आईआईटी से प्लेसमेंट पाने वाले युवाओं को भी अब जॉब के लिए लंबा इंतजार करना पड़ सकता है। तो मंदी तो आएगी, बहुत ज़्यादा मंदी आएगी, भारत में ही नहीं अमेरिका हो चाहे पश्चिम के कोई भी देश हो, यूके हो, जर्मनी हो, फ्रांस हो, आ, सभी देशों की अर्थव्यवस्था गड़बड़ हो जाएगी, तो भारत भी इससे अछूता नहीं रहेगा। सबसे ज़्यादा जो मार है वो प्राइवेट सेक्टर को लगेगी। यहाँ पर लिखा है लॉकडाउन से नौकरी की उम्मीद में बैठे युवाओं की चुनौती बढ़ गई है। आईआईएम व आईआईटी से प्लेसमेंट पाने वाले युवाओं को भी अब जॉब के लिए लंबा इंतजार करना पड़ सकता है, क्योंकि ज़्यादातर देश विदेश की कंपनियों ने कोविड नाइन्टीन की वजह से ज्वाइनिंग स्थगित कर दी है। छात्रों की इंटर्नशिप भी कैंसिल कर दी गई है। आईआईएम लखनऊ, आईआईटी कानपुर के सौ प्रतिशत तथा एचबीटीयू के सत्तर प्रतिशत छात्रों का प्लेसमेंट हो चुका है, लेकिन अब इन्हें भी ज्वाइनिंग के लिए इंतजार करना पड़ेगा। एचबीटीआई कानपुर में था, वही एचबीटीयू यूनिवर्सिटी बन गई है। और नीचे लिखा है कि कोरोना महामारी ने युवाओं के सामने संकट पैदा कर दिया है, जिनका प्लेसमेंट हो चुका था और अप्रैल से जून के बीच में उनकी ज्वाइनिंग थी। तो प्राइवेट सेक्टर के जो लोग हैं उनको अभी मेहनत करनी पड़ेगी और इंतजार करना पड़ेगा। इसके बाद में थोड़ी सी एक और बात कर लेते हैं। अब की अभी की अपडेट है ये मिल गई है तो मैं आप लोगों को दे देता हूँ सुबह की। लिखा है भारत में कोरोना वायरस से अब तक दो सौ तिहत्तर लोगों की मौत, 24 घंटे में 909 नए मामले आए और 34 लोगों की गई जान। तो लगभग 1000 लोग रोज बढ़ रहे हैं। संक्रमितों की जो संख्या है वो 8000 को क्रॉस कर गई है। और आगे जो भी अपडेट होगी आपको इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी। ये हो गया आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिए। जिन मित्रों ने चैनल को सब्सक्राइब न किया हो सब्सक्राइब कर लें। पूरा वीडियो सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।